हेलो दोस्तों, गर्मियों का सीज़न चल रहा है और ऐसे में आलू के चिप्स तो बनाना बनते ही हैं। तो आज रेसिपी की शुरुआत करते हैं। यहाँ मैंने बड़े साइज़ के आलू ले लिए हैं। ये चिप्स के लिए ही होते हैं और कच्चे होते हैं। तो बस आपको यही आलू सिलेक्ट करने हैं। इन्हें हम अच्छी तरह से पील कर लेंगे और पानी में डिप करके रख देंगे। सारे आलू अच्छे से पील हो चुके हैं। अब हमें आलूओं को स्लाइस करना है और इसके लिए याद रखें कि हमें आलूओं को डायरेक्टली पानी में ही स्लाइस करना है, वरना अगर हम इन्हें नॉर्मल ऐसे ही बिना पानी के स्लाइस करेंगे तो आलू काले पड़ जाएँगे। इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। और हाँ, आलू हमें बहुत ही पतले पतले स्लाइस करने हैं, इस बात का भी ध्यान रखें। पतले स्लाइसिंग करने के लिए आपको बस हल्का प्रेशर ही देते हुए आलू के चिप्स को स्लाइसिंग करनी है। आप देख सकते हैं यहाँ मैं मैंने कितने पतले पतले आलू के चिप्स बनाए हैं कि मेरे फिंगर तक उसमें से ट्रांसपेरेंट हो रहे हैं। तो बस आपको भी इसी बात का ध्यान रखना है। मैंने सारे आलूओं को अच्छी तरह से स्लाइसिंग कर ली है। अब यहाँ आप देख सकते हैं कि आलू में ये जो लाल पानी है ये उसका स्टार्च है। हमें इस स्टार्च को निकाल देना है और इसके लिए हमें आलूओं को तीन से चार पानी से अच्छी तरह से वॉश करना है। अगर आलूओं में ये स्टार्च रहेगा तो चिप्स हमारे काले पड़ जाते हैं। इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। सारे आलूओं को अच्छे से वॉश कर लें ताकि इनका स्टार्च पूरी तरह से बाहर निकल जाए। इन छोटी छोटी टिप्स को फॉलो करके ही हम आज बहुत ही जल्दी आलू के चिप्स बनाएंगे। ये एक ही दिन में सूख जाएंगे, वो भी बहुत ही आसानी से। यहाँ मैंने आप देख सकते हैं मैंने सारे आलूओं को अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। ये फिटकरी है जिसे हमें बस पानी में आधा मिनट तक घोलना है। जी हाँ, हमें यहाँ फिटकरी को पाउडर बना के ऐड नहीं करना है, बस आधा मिनट के लिए ही हमें फिटकरी को पानी में घोल देना है। फिटकरी घुल के तैयार है। अब मैंने यहाँ उबलने के लिए पानी रख दिया है और इसमें भी हमें फिटकरी को बस आधा मिनट के लिए घोल देना है। अब टोटल एक मिनट हो गया। आधा मिनट हमने आलू में घोला था और आधा मिनट ही हमें बॉइलिंग वाटर में भी फिटकरी को घोलना है। यहाँ हमें फिटकरी का पाउडर ऐड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब हम पानी में एक चम्मच नमक डालेंगे और पानी में जैसे ही उबाल आने को हो तो बस हमें सारे आलू के चिप्स इसमें ऐड कर देने हैं।
पानी अच्छी तरह से बॉईल होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आलू ठंडे पानी में थे तो जैसे ही वो गर्म पानी में जाएंगे पानी का टेम्परेचर एकदम से डाउन हो जाएगा। इसलिए पानी एकदम अच्छी तरह से बॉईल होना बहुत ज़रूरी है। अब एक से डेढ़ मिनट में ही आप देखेंगे कि हमारे आलू रेडी हो चुके हैं। यहाँ मैं एक बार में एक किलो आलू के चिप्स बॉईल कर रही हूँ, इसलिए मुझे इन्हें बॉईल करने में एक से डेढ़ मिनट का समय लग गया है। अब आप इसे फिंगर से चेक कर सकते हैं, इनमें हल्का सा नब नखून करेंगे तो ये आसानी से दबते हैं। और आप चाहें तो इन्हें और भी एक तरीके से चेक कर सकते हैं। इन्हें फोल्ड करके आप जब देखेंगे तो आप कितना भी प्रेशर देंगे ये टूटते नहीं है बीच से, ये बहुत ही लचीले रहते हैं। तो बस इस स्टेज पर ये तैयार है। यहाँ मैंने छलनी ली है जिसमें छेद हैं। हमें सारे आलूओं को निकाल के इसमें रखना है। इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें कि आपको थाली में नहीं निकालनी है आलूओं के चिप्स, क्योंकि अगर नीचे पानी रह जाएगा तो नीचे के आलू ओवर कुक हो जाएंगे। इसलिए आप इसे छलनी में ही निकालें ताकि इसका सारा पानी ड्रेन हो जाए। अब सेकेंड बैच को भी मैं उसी तरह से बॉईल कर लूँगी। सारे आलूओं को दोबारा उसी तरह से मैंने उबलने के लिए रख दिया है। इन छोटी छोटी टिप्स को फॉलो करके ही हम बहुत आसानी से चिप्स बनाएंगे। और जब तक सेकेंड बैच हमारा उबल रहा था तब तक मैंने यहाँ फर्स्ट बैच के उबाले हुए आलूओं को फैला लिया है और मैं इन्हें घर में ही पंखे की हवा में ही सुखा रही हूँ। जी हाँ, हमें बाहर इसे सुखाने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस एक दिन घर की हवा लगने से ही ये आसानी से सूख जाएंगे। और वो सिर्फ इसलिए क्योंकि हमने इसे बहुत ही पतली स्लाइसिंग की है। तो बस देखिए, अगले दिन ये पूरी तरह से सूख के तैयार हैं। बस इन्हें घर की ही आने वाली बालकनी से धूप जो आती है उसमें आप हल्की धूप दिखा दें तो ये रेडी हैं स्टोर करने के लिए। अब यहाँ मैं इन्हें फ्राई करके भी आपको दिखाती हूँ कि ये कितनी जल्दी से फ्राई हो जाते हैं और बहुत ही चटपटे हैं। तो अब जब भी बच्चों का मन हो बस इंस्टेंट ही आप इन्हें फ्राई करें और बच्चों को खिलाएं। आप इन्हें ऐसे भी खा सकते हैं या फिर आप चाहें तो इनमें नमक, मिर्च या कोई भी चटपटा मसाला ऐड करें, चाट मसाला, और इन्जॉय करें। रेसिपी पसंद आए तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।